जौदा महीनों में दूसरी बार दिल्ली चुनाबों की तरफ बढ़ रही है इस मौके पर ABP News हर पार्टी को अपना घोशना पत्र पेश करने का मंच दे रहा है पेश है घोशना पत्र दिल्ली की लड़ाई हमेशा सीधी बटाएगे पिशली बार कॉंग्रेस उम्मीद कर रही थी कि आम आदमी पार्टी बीजेपी के वोट काट दे और बीजेपी उम्मीद कर रही थी कि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस के वोट काट दे इस बार कॉंग्रेस उम्मिद कर रही है कि बीजेपी आम आदमी पार्टी के वोट करते और बीजेपी उम्मिद कर रही है कि कॉंग्रेस आम आदमी पार्टी के वोट करते लड़ाई सी भी नहीं है त्रिकोणी है तो कॉंग्रेस का क्या हाल है क्या जफर की तरह रंगून भेज दी गई या दम अभी बाकी है हमारे साथ आज मौजूद है गोश्णापत्र में कॉंग्रेस का चेहरा दिल्ली चुनाओं के लिए पीड़ी बदलने के बाद अजय मातन दिल्ली में कॉंग्रेस का सबसे बड़ा चेहरा पॉंग्रेस की तरफ से स्वीयम के संभाविश उमीदवाद बेदाज दावन के साथ में मैंने दिल्ली के अंदर काम किया है हम लोग ट्रस्टेड भी हैं और टेस्टेड भी है 51 साल के अजय माकन के कंधों पर अब तक की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है जिम्मेदारी है दिल्ली में कॉंग्रेस का बेड़ा पार लगा ले दिल्ली के अंदर कभी भी दिल्ली के राजनेतिक इतिहास में नहीं हुआ है कि कोई लोग सभा का चुना हुआ अप्रती निधी कॉंग्रेस पार्टी से उसके बाद विधान सभा का चुनाव लए या आज तक के इतिहास में नहीं हुआ 2013 के विधान सभा चुनाव तक दिल्ली में शीला दिक्षित ही कॉंग्रेस का चेहरा थी लेकिन अब कमान माकन के हाथ में क्यूंकि शीला दिक्षित के नेत्रत्व में पार्टी आठ सीटो पर सिमट गई माकन के सामने चुनावती पार्टी को फिर से सक्ता की पट्री पर लाने की है 1985 में डूसुका अध्यक्ष बनकर चात्र राजनीती से करियर शुरू करने वाले माकन अब पार्टी में मीडिया प्रमुक के ओहदे पर है 1993, 1998 और 2003 में लगाता तीन बार विधायक रह चुके माकन 49 साल की उमर में सबसे कम उमर के स्पीकर बने थे दिल्ली में शीला दिक्षित सरकार में परिवहन और बिजली मंत्री रह चुके हैं दो बार सांसद रहे माकन मनमोहन सरकार में खेल और युवा मामलों से लेकर शहरी विकास मंत्री के पत्पर रह चुके हैं माकन पिछले साल लोगसभा का चुनाव हार गए थे लेकिन पार्टी ने दिल्ली में वापसी के लिए इन्हीं परदाव लगाया है माकन को कॉंग्रिस ने दिल्ली चुनाव के लिए प्रचार समिती का प्रमुख बनाया और खुद माकन सदर बाजार सीज से चुनाव लड़ रहे हैं और हमारे साथ यहां मौझूद है अजे माकन साथ मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि वो मंच पर आए और दिल्ली को बताएं कि क्यों कॉंग्रिस को वोट दिया जाए अजे माकन साथियों सबसे पहले तुम्हें ABP News को धन्यवाद देना चाहूंगा कि उन्होंने एक प्लैटफॉर्म हम लोगों को यह दिया है जिसमें हम लोग अपने बारे में अपनी पार्टी के बारे में आप सब लोगों को और आप सब लोगों के माध्यम से दिल्ली की जनता को कुछ बता सके जैसे अभी यहां पर शुरू में मेरे बारे में थोड़ा सा बताया गया मैंने अपना राजनेतिक जीवन 1985 में दिल्ली विश्विद्याले छात्र संग के अध्यक्ष पर से शुरू किया लेकिन यही नहीं उससे पहले दो साल पहले उससे मैं सबसे पहला चुनाव क्लास रेप्रेजेंटेटिव का अपने कॉलेज के अंदर लड़ा और वो जीतने से मैंने अपने प्लाजनेतिक जीवन की शुरूआत करी उसके बाद पॉलेज का सेंट्र काउंसलर और वहां से दिल्ली विश्विद्याले छात्र संग का एग्जेकुटिव काउंसलर और उससे भी पहले स्कूल के अंदर जब मैं ग्यार्वी कक्षा में था तो हमारे स्कूल के अंदर इलेक्शन की एक परती संग्जेविय स्कूल जहां से था वहां पर भी मैं चुनाव लड़ा मैं ये सारी बातें इसलिए कह रहा हूँ कि आज कल और कुछ समय से एक फैशन है कि जिसमें लोग राजनेतिक एंबिशन सीने में दबा करके लोगों को ये कैसे हैं मैं तो राजनेतिक नहीं हूँ सीने के अंदर दबा हुआ राजनेतिक मनशा होती है लेकिन लोगों के सामने एक ऐसा चेहरा अपना और दूसी तरफ राजनेताओं का और राजनीती का दलदल से भरा पेश किया जाता है कि मैं तो इससे दूर हूँ और फिर राजनेतिक मनशा को पूरा करने के लिए वो लोग आगे आते हैं मुझे इस चीज़ का की खुशी है और गर्व है कि राजनीती में आने की सोच जब मैं छटी कक्षा में था और क्लास के अंदर डिबेट्स में कॉलेज के अंदर अलग-अलग जगाओं के उपर स्कूल के अंदर इस प्रकार के सोशल प्लैटफॉर्म में आने का मकसर मैं यह सोचता था कि मैं अपने आपको त्यार कर रहा हूँ मेरे मन के अंदर, मेरे सीने के अंदर उस वकत से इच्छा थी और उसकी एक वजह थी मेरे दादा जी, मेरे पड़ दादा, मेरी दादी सबके सब फ्रीडम फाइटर थे और फीडम फाइटर मुव्मेंट से जोड़े हुए से मैं अपने घर के अंदर उन लोगों को जब मैं देखता था और काम करते हुए देखता था मुझे लगता था कि राजनीती एक ऐसा माध्यम है जिससे कि देश को और समाज को अच्छे بدलाव की ओर लिया जा सकता है ले जाया जा सकता है और आज भी मेरी यही सोच है मुझे मौका मिला उससे पहले हमारे सरकार की पॉलिसी सी एन जी का विरोत करने की थी सी एसी और सुप्रीम कोर्ट के साथ मिलकर के दिल्ली के अंदर हम CNG दिल्ली के अंदर उस वकद पूरे के पूरे पूरे पब्लिक ट्रांस्पोर्ट सिस्टम के अंदर हम लिया है उसके बाद जब मैं अर्बन डेवलप्मेंट मिनिस्टर बना सुप्रीम कोट के ओर्डर से अन्रियलिस्टिक पुराना मास्टर प्लैन था 2001 का जिसको समय पे प्रोफेशनल्स को यहां तक कि जो आप मीडिया प्रोफेशनल्स हैं वो लोग भी अपने घर के अंदर अपने छोटे स्टूडियो नहीं खोल सकते थे वो सारी के सारी चीज़ें हमने उसमें अलाओ कराई उसके बाद जब मुझे स्पोर्ट्स मिनिस्टर बनने का मौका मि कि लाफ में CBI के माध्यम से जाच करवा रहा था और उनको कड़ी से कड़ी सजा मिले इस चीज़ के लिए मैं इन्शोर कर रहा था बी सी सी आई को नकेल डाला जाए इसके लिए जो बड़े बड़े लोग नेता किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के कॉंग्रे समेथ जो लोग थे वो लोग मेरे दुश्मन मैंने उनको बनाया लेकिन बी सी सी आई को नकेल डाला जाए राइट टू इन्फोर्मेशन में लेक जब मैं housing minister बना तो real estate developers को जो लोग आज ठकते हैं real estate developers लोगों को super area और carpet area के बीच में difference करके dotted lines के उपर sign सरवा करके उन लोगों के लिए और बहुत सारे लोगों से cabinet के अंदर और बाहर लड़ाई लड़कर के real estate developers bill हम लोगों ने पार्लिमेंट के अंदर मैंने अपने time के ओपर उसको pass cabinet से करा करके introduce कराया जिससे कि आज अगर वो जब भी वो act बन जाता है राज्य सभा में introduce कराया ताकि वो lapse ना हो हमारे corrupt builders के हाथों लोगों को सोशित ना किया जा सके इस चीज़ को ensure किया जाए हम लोगों ने street vendors के लिए bill लेकर क्या ready पट्री वालों के लिए act बनाया जिसके तहट धाई परसेंट शहर के अंदर population की reserve होनी चाहिए उसकी आबादी के संख्या जितनी जिसमे street वेंडिंग के लिए plan तरीके से पूरी की पूरी दिल्ली के अंदर हो सके पूरे देश के शहरों में हो सके अब ये सारी की सारी बाते मैंने अपने बारे में बताएं लेकिन साथ में मैं एक चीज़ ये भी कहना चाहता हूँ जैसे मुझे मेरी पार्टी ने और मुझे मौका मिला 21 वर्ष लगातार तीन बार विधान सभा और दो बार लोग सभा में जाने का और विधान सभा के अंदर जो मेरा track record है पहला चुनाव मैं 3,000 से जीता दूसरा 19,000 से जीता तीसरा 24,000 से जीता उसी शेत्र से पार्लिमेंट के अंदर track record पहला election मैं 13,000 से जीता दूसरा election एक लाक नबे हजार से जीता उसी जगे से तो इस track record के साथ जब लोगों ने बार बार ना केबल मुझे चुन करके भेजा बलकि पहले से ज़्यादा प्यार सम्मान और समर्चन के साथ भेजा इस track record के साथ में मैं अपने आपको आप लोगों के और दिल्ली की जनता के सामने प्रस्तुत करता हूँ लेकिन मैं अकेला नहीं मेरे साथ में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन लोगों के 10-10-15-15 साल के administrative experience उनके पीछे हमारी पार्टी में हैं जिन लोगों को मैं कहता हूँ जैसे इसमें दिखाया गया कि वो trusted भी हैं और tried भी हैं हमारे डॉक्टर एके वालिया जो पंदा साल लगातार मंती रहे उनका impeccable political career और इतिहास रहा है डॉक्टर केरन वालिया योगा नन शास्री अरविंदर सिंग लवली हरुन यूसुफ एक एक करके ये सारे के सारे लोग हैं जिन लोगों को administrative experience भी है trusted भी है और tried भी अब सवाल ये आता है जो इसके बारे में इसके बाद पूछा जा सकता है कि फिर आप लोग चुनाव हारे क्यों ये सब लोग तो उस वकर भी थे 15 साल की एक anti-incumbency हम लोग के सामने December 2013 में थी और वो single नहीं double anti-incumbency थी दिल्ली और के अंदर दोनों के अंदर 2014 के अंदर 10 साल की center के anti-incumbency थी और ये दोनों की दोनो political parties हमारे सामने थी हमारे खिलाफ में थी जनता को सुनहरे सपने दिखाए जा रहे थे और ये लोग जनता को अलग-अलग दुभावने वाइदे कर रहे थे उसके बारे में मैं जब प्रशन या दूसरी बाते होंगी और विसार से भी चर्चा करूँ मैं एक बात और यहाँ पर कहना चाहूंगा इस सुनाव घोशना पत्र के अंदर मैं कुछ अपना विजन भी देना चाहता हूँ हमारे मेनिफेस्टो की घोशना आगे आने वाले समय में होगी लेकिन उससे पहले मेरी क्या सोच है दिली के बारे में मेरा इतना लंबा एड़िस्टेटिव अनुभव एक्स्पिरियंस दिली के बारे में हमें क्या सोचता हूँ इसके बारे में मैं कुछ आप लोगों से जरूर चर्चा करना चाहूँगा क्योंकि मुझे लगता है कि आज सबसे महत्वपून ये बात है कि दिल्ली के मुद्दे असल में क्या है और दिल्ली के उन मुद्दों को कौन और कैसे आगे लेकर के जाने पूरा कराने में सक्षम है हमारे यहाँ देश में सोशो एकनॉमिक कार्ट सेंसर्स अर्बन एरिया में कराया जाए इसमें हाउधिंग एन अर्बन पावर्टी मिनिस्टर जब मैं था गरीबी उन्मूदन मंत्री तो हम लोगों ने एक हाशिम कमेटी का गठन किया और हाशिम कमेटी ने एक बहुत ही चौकाने वाला आखड़ा हम लोगों के सामने रखा हमारे यहाँ पर जिनिक ओफिशन एक पैमाना होता है जिससे डिस्पैरिटी यानि गरीब और अमीर के बीच में कितनी दूरी है उस चीज़ को मापा जा सकता है तो यह पाया गया कि सन दोहजार चार पांच और दोहजार नौदस के बीच में जहां हमारे रूरल एरियाज हैं वहाँ पर डिस्पैरिटी जिनिक ओफिशन्ट के माध्यम से पॉइंट 30 से घट करके पॉइंट 29 हो गई यानि डिस्पैरिटी रूरल एरियाज में कम हो गई वहीं पर दूसरी तरफ अर्बन एरियाज के अंदर यह जिनिक ओफिशन्ट यानि डिस्पैरिटी यानि गरीब और अमीर के बीच में दूरी 0.37 से बढ़ करके 0.39 हो गई यानि गरीबी और अमीरी के बीच में एक दूरी हमारे अर्बन एरियाज के अंदर बढ़ गई के उपर उतनी स्यंक्या के अंदर दिल्ली के अंदर और पूरे देश के शहरों के अंदर हम लोगों को हम लोगों ने कानून बनाया कि उतने स्पेस हमारे पूरे देश में होना चाहिए दुर्भागे की बात है हम लोगों ने जो ये कानून बनाया उसके बाद में रूल्स ब कानून उसके लिए रूल्स की अभी तक के घोशना नहीं करी जो इस चीज को सुनिशित करे कि यहां पर दिल्ली के अंदर गरीब रेड़ी पट्री लगाने वाले लोगों को इकनौनिक इंक्लूोजिवनेस किस तरीके से फाइनिशल इंक्लूजन किस तरीके से उनका दिल्ली के अंदर किया जा सके ex- uneven के रुए में यह नोटिफाय हुआ और अब नोटिफाय हुए वे इसको लगबग एक वर्ष हो गया कई स्टेट्स ने इसको किया है लेकिन दिल्ली ने अभी तक नहीं किया हाई कोट में बार बार गोहार लगा जायने के बाद में इस एक के अंदर एक प्रोविजन है कि जब तक कि प्रविजन रेडी पट्री वालों को जिनके लिए हम लोग चाहते हैं कि जो कानून हमने बनाया उसका उसके रूल्स भी मनाए जाए इसी प्रकार से बिजली को अगर हम ले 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 तो बिजली के अंदर जब हम लोगोंने प्राइबिटाइजिशन किया था रिफॉर्म्स ह पैसा 65 करूल रुपे के कुरीब उस जाय उस जमाने में 2002-03 के अंदर पर परçaटाइल को लगता था जो कि लगभग अब कम से कम सवा करोड़-500 क्रूल रुपे pont बर पर पर सेंट केरिट करव रुपे करोड़ यानि हर साल इन प्राइवेट कंपनीज को लगबग 6,000-7,000 करोड रुपया एक्स्ट्रा मिलते हैं केवल बिजली की चोरी रोकने से तो अगर ये रेगुलेटरी कमिशन के माध्यम से और दिल्ली सरकार अगर चाहे तो बगएर सबसीडी दिये दिल्ली के अंदर हम लोग बिजली की जो है कीमते टैरिफ हम लोग इसको कम कर सकते आम आदनी पार्टी ने सबसीडी दे करके थोड़ी सी सबसीडी दे करके कुछ समय के लिए कम किया मैं इस तरीके को सही नहीं मानता हूँ सरकारी सबसीडी देख करके अगर आप कुछ समय के लिए केवल अपना पीठ अपता पाने के लिए वो पैसा जिसका आप इस्तमाल दिल्ली के अंदर पीने के पानी की लाइन्स की दिक्तत है उसको अगर आप रेक्टिफाई करने की जगे अगर दिल्ली के अंदर उन जुगी वालों के लिए मकान बनाने के पैसा खर्च करने की जगे वो टैक्सपेयर का पैसा अगर आप बिजली की कमपनी को आप गिफ्ट के तोर पे दे रहे हैं तो एक तरीके से सरकारी ओफिशल रिश्वत दे रहे हैं ताकि वो कुछ समय के लि की जैसे मैं बात करता हूँ दिल्ली में 242 लीटर पर कैपिटा पर डे का पानी उपलब्ध है सिंगापुर में 162 लीटर पर कैपिटा पर डे और होंग कोंग में 172 लीटर पर कैपिटा पर डे के हिसाब से पानी मिल पानी उपलब्ध होने पे वो 24 घंटे पानी देते हैं यो पैसा हम बिजली की कमपनीस को दे रहे हैं, उस पैसे को अगर हम इन सब चीजों में अगर हम दूसरे शहर में लेकिन जमना अभी भी प्रदूशित है क्योंकि दिल्ली के अंदर सीवर का पानी नालों के माध्यम से जमना के अंदर जाता है CSC ने ये कहा सुनिता नरायन का ये कहना है कि आप इसको छोटे-छोटे आप बीच में रोक करके आप लगा करके आप सीवर को अगर आप ठीक करें आप इसको आपको बड़े-बड़े सीवर प्लांट लगाने की जरुवत नहीं है आप छोटे-छोटे अनॉसराइस वालनीस के बाहर सीवर को वहीं पे ट्रीट करके नाली से एफ्लुएंस उसको जो बाती बचा हुआ है उसको भेजे आप दिल्ली के अंदर यमना को साफ कर सकते हैं जिस तरीके से हम लोगोंने सीएसी और सुप्रीम कोट के साथ मिल करके सीएन जी को हम लोगोंने लागु दिल्ली में कराया उसी प्रकार से दिल्ली के अंदर स्विज्ध टीट्मेंट और यमना पलुशन हम लोग मिल करके और एक्सपोइट के साथ मिल करके कर सकते हैं राजनेतीक इच्छा शक्ती अगर है तो हम लोग ज़रूर कर सकते हैं ऐसे बहुत सारी चीज़े हैं मैं समझता हूँ कि आप भी और दूसरे सब के सब लोग भी और प्रशन पूछने में बहुत इंट्रेस्टेड हैं और मैं उन प्रशनों के उत्तर देते हुए और बाकी विजन भी अपने जो और मेरी सोच है उसके बारे में भी और मैं विस्तार से बात करूँगा तो मैं गुजारिश करूँगा आपसे मंगत साब आप यहां बैठें और हम सवाल जवाब का सिलसला शुरू करते हैं हमां साथ यहां कई वरिश पत्रकार दिल्ली पर नज़र रखने वाले दिल्ली के कई प्रमुक नागरिक मौजूद हैं पहला सवाल जो कॉंग्रेस से दिल कॉंग्रेस भी यह जानती है कि कॉंग्रेस में चेहरा बनाने क्या वशक्ता है ही नहीं उन्हें तो जीत हासिल होने वाली नहीं है जैसे असीला दिक्षित जी ने कहा है वो तो सपोर्टिंग डोल में आ गये हैं वो अब लीड प्लेयर नहीं है दिल्ली की राजनीकी में ऐ इसलिए क्या हार से जीत की शुरुआत हो सकती है या नहीं यह कॉंग्रेस विवेज ना करें अपने दो अपने लोगसभा इलेक्शन का रिकॉर्ड बताया तीसरे हार का नहीं बताया यहीं बीजेपी क्या रही है तीसरे जो जिस ताइन पे मैं हारा था दोहजार चौदा में और दोहजार तेरा में जब हमारी आठ सीट्स रह गई थी उसमें और आज में एक बहुत बड़ा बुन्यादी फरक है और वो बुन्यादी फरक यह है कि उस ताइम पे हम रूलिंग पार्टी थे दोनों के दोनों समय में एंटी इंकम्बेंसी थी और लोगों ने उस समय तक दोनों की दोनों पार्टीयों को अजमाया नहीं था आज जब हम लोगों के बीच में वापस जा रहे हैं तो हम लोगों से यह पूछ रहे हैं कि यह साथ महीने के अंदर जो भार्टी जन्ता पार्टी के एक तरीके से मोधी जी का डायरेक्ट शासन था राश्पति शासन के माध्यम से तो क्या आपके अकाउंट में पंदा पंदा लाग रुपे हर एक के आगे छोड़िये पंदा लाग पंदा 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 पैसे आगे हम लोगों से पूछ रहे हैं कि जिस जगे को जिस शहर को बीजेपी रेप फ्री कैपिटल कहना कहती थी कि हम बनाएंगे क्राइम फ्री कैपिटल बनाएंगे ऐसा क्यों हो गया कि 2014 के अंदर क्राइम के रेट्स और रेप के रेट्स अर प्रत्याशित रूप से आगे बढ़ गए 2013 के मुकाबले हम उनसे ये जानना चाहेंगे कि ऐसी बड़ी क्या चीज़ें मोदी जी ने डाइरेक्ट अपने शासनकाल के दोरान करी जिससे कि लोग उनको वोट दें वैसे ही आम आदमी पार्टी से उनकी उन्चास दिन की सरकार रही हम उनसे ये पूछते हैं कि वो तो जिन वाइदों को ले करके आया आज दो बजे मेरी प्रेस कॉन्फिंस है जिसमें कुछ मैं बहुत महतुपूर्ण दस्तावेज पेश करने वाला हूँ मैं हम आज उनसे ये पूछना चाहते हैं कि वो हम लोगों को बताएं कि वो तो कहते थे कि रोज जनसभा करेंगे जनता दर्माल लगाएंगे एक दिन जनता दर्माल लगाकर उसके बाद में कहा चलेगे वो तो कहते थे contractual labor को हम permanent करेंगे वो contractual labor कितनी है जो permanent होगी वो लोग कहते थे कि हम लोग बिजली के rates कम करेंगे तो क्या subsidy दे करके बिजली के rates कम हुए आज केजरिवाल जी सतीश उपाध्य की company और आशीश सूद का नाम कहते हैं इनकी companies हैं तो इसका मतलब वो ये मान रहे हैं कि उन्चास दिन की जो उनकी सरकार है में उसके अंदर वो इस प्रकार की companies को detect करना करने में उनकी कमी रह गई वो fail होगे तो जब वो खुद मुख्यमंत्री रहते हैं जब उनको ये सारे दस्तावेज नहीं मिलते हैं जब वो मुख्यमंत्री से हट जाते हैं जब opposition और धरना party बन जाते हैं तब उनको सारे के सारे दस्तावेज मिल जाते हैं तो दिल्ली के interest में और राष्टर के interest में public interest में उनको opposition में ही रहना चाहिए क्योंकि दस्तावेज और सारी चीज़े तो उनको आपोजिशन में मिलती है, रूनिंग पार्टी में तो उनको कुछ नहीं हासे होता है। करना है, कैम्पेइन कमेटी का चेर्मेन का मुझे एलान करना है, इस चीज की घोशना 12 जनवरी को हमारी पार्टी ने करी। कि जो हमारे लगातार तीन तीन चार चार पांच बाच बार चुने हुए विधायक हैं वो विधायक लोगों के बीच में जा रहे हैं और डो टू डो जा रहे हैं हमारी स्टेजी यह है कि वो कहें और जो कि होगा इस सुनाव के अंदर आप देखिएगा आपके सर्वेक्षनों में भी परिवर्तन आएगा क्योंकि पहले अब आप पूछते थे कॉंग्रेस बीजेपी आप तो आपको दूसरे नतीजे मिलते थे अब आप पूछेंगे डॉक्टर एके वालिया को वोट देंगे इसको वोट देंगे उसको वोट देंगे कम से कम आप मिल जाते थे कम से कम आप काम कर देते थे कम से कम इतनी डे sanctions के उपर चुनाव लढती है हर पार्टी की अपनी स्ट्राटीजी होती है जरुरी थोड़े है कि अगर मोदी की एक स्ट्राटीजी है तो हमारी भीkok Automati उसको फॉलो करें हमारी स्ट्रेटिजी लोकलाइज हमारे विधायक जो स्रेंग्थ है हमारी हमारी वो स्ट्रेटिजी भाकन साब मेरे नाम इनके सिंग है अभी आपने कहा कि 55% स्वीपेज की वज़े से वाटर नीचे चला जाता है अब जरा सोचिए आप 15 साल आप रहे 15 साल में कोरोजन अगर हुआ होगा पाइपलाइन का सब्टेरेनियन पाइपलाइन का तो वो आपके दौरान हुआ है जब आप इसका एक स्वेक लेम करते तो लगता नहीं लॉजिकली आप गलत है और हज़गता देख के हासेगी 15 साल आप रहे 55% सीपेज हो रहा है 100 लीटर पा बाउंस बैक किया हो इशूज को लेकर जब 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 जनता ने मैसेज दिया करप्शन को लेके तो आप कहीं किनारे पाए गए अगर पार्टी नहीं थे तो किनारे थे साइकलोजी में एक बिमारी होती है यूतनेसिया जिसे इच्छा मृत्यू कहते हैं लगता नहीं कि कॉंग्रेस में इच्छा मृत्यू शुरू हो गई है और वो जनता से करें बाई अब हमें छोड़ दो जाने दो विस दुनिया से ऐसे में कैसे आप बाउंस बेक करेंगे एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए सबसे ज़रूरी होता है कि हार के बाद बाउंस बैक करें वो आपके में ताकत ही नहीं दिखाई देती देखिए आपने दो सवाल पूछे पहले पहला मैं उतर दूँगा जो दूसा सवाल आपका बाउंस बैक करने का करप्शन के चार्जिज लगते रहे हम लोग किनारे करते रहे हम जवाब नहीं दे पाए जिस टाइम पे हम उपोजिशन में हम रूलिंग पार्टी थे दोनों सेंटर में और स्टेट के अंदर उस वकत हम जो भी कहते थे लोग उस बात को नहीं मान रहे थे आप अगर इस बात को देखें कि अन्ना हजारे मूवमेंट हुआ लोग पाल बिल हम लोग लेकर के आए उसके बाद में मैं समझता हूँ कि ये बात सही है मैं इसको मानता हूँ कि उसमें देरी हुई है अगर यही हम लोग पाल पहले लेकर के हम आते तो हम शायद इस बात को सोच की सोच को हम रोक पाते जो जो सोच लोगों के दिमाग में घर कर गई है मैं इस बात को बिलकुल मानता हूँ, इससे मैं इंकार नहीं करूँगा, और मैं इस बात को भी मानता हूँ कि भरश्टाचार एक बहुत बड़ा मुद्दा है देश के अंदर और अगर भरश्टाचार के इतने बड़े मुद्दे को देश के अंदर discussion का और लोगों को vote इसके पर्फरंट में लाए और फोर्फरंट में लाकर के किया लेकिन एक चीज़ मैं आपको सिर्फ कहना चाहता हूं ठीक है हम लोगों से गलती हुई हम लेट हुए हम लोग हमारे कोलिशन पार्टनर्स इसमें बहुत शामिल हुए हमारी पार्टी के सुरेश कलमाडी इसमें आये लेकिन जो हमारे इतने सारे के सारे जो हमारे अगेंस एलिगेशन जो सामने निकल करके आए वो सारे के सारे का बेसे केवल दो थे एक आटी आई था और राइट टू इंफरमेशन ट्रांस्पेरेंट गवर्मेंट के अंदर भी हमारी सरकार लेकर के आई यूपी एक वन ले परकारे होती हैं वो ऐसे व्यक्ति को पॉइंट ऐसी जगहों के उपर करती हैं जो जो मैनेजिबल हो जो बाद में जरुवत पढ़ने पर जैसा चलाएं कर सकते हैं कम से कम कॉंग्रेस पार्टी को ने इस विनोध राय को हमारे पार्टी के लोग कहते हैं आपने किसको सीएज की बना दिया जिसने आप ही की जड़ खोद दी हमारा यह कहना है इसको दूसरी तरफ से देखें कि हमने कैसे सीएजी को बनाया जो की निश्पक्ष था जिसकी वज़े से हम लोगों को नुक्सान भी हुआ लेकिन निश्पक्ष तो था तो आटी आई और सीएजी दोनों की सेहमत हूँ मैं अगर जो है दिल्ली के अंदर सब चीजें ठीक होती ग्लास आदा भरा हुआ है आदा खाली भी है दिल्ली के अंदर सब चीजें अगर ठीक होती सब चीजें अगर बहुत अच्छी होती तो हम लोग चौती बार भी हम लोग जीत करके आते हम लोग दिल्ली क सब्सक्राइबirk दिल्ली के अंदर बहुत सारी चीजें हुई है हमारे मेट्रो अप्रतियाशित रूप से दिल्ली के अंदर बढ़ा है फ्लायोवर्वस का जाल हमारे यहां पर आया है बिजली की सित्री 1998 से पहले और अब में बहुत बड़ा इसमें परिवर्तन आया है हमारे डिल्ली के अंदर बसें जो हैं इस प्रकार की हम लोग क्तरों करना चाहते हैं हम ट्रॉस चीजें रह गई हैं उसको हम आगे आने वाले समय में पूरा करेंगे हम जनता के सामने हाथ जोड़ करके यही विनमल निवेदन करना चाहते हैं अजय मैं मधुकर बोल रहा हूँ यह आपने अपने बयान में यह कहा कि डबल एंटी इंकम्मेंसी थी डिली की 15 साल की और केंडर की 10 साल की जिसकी वज़ा से आप 2013 में चुनाव हार गए जो शीला दिक्षित का बयान है आम आदमी पार्टी को समर्थन देने का क्या आपको नहीं लगता कि शीला दिक्षित ने एक बार वही इंटी इंकम्मेंसी कांग्रेस पर फिर से लाद दी है जिसकी वज़ा से आप कहते हैं कि आप चुनाव हार गएं क्योंकि ये बयान देकर उन्होंने कह दिया कि इंटी इंकम्मेंसी अब भी शीला दिक्षित की वज़ा से Congress Party के खिलाफ ही जाएगी मदुकर जी ये शीला जी का जो ब्यान है इसके बारे में मैंने भी स्पष्ट किया उन्होंने भी कोशिश करी है इस पर और स्पष्टा से अपनी बात कहने की क्लारिफाय करने की लेकिन मैं आपको बताऊं Congress की जो Official Line है उसका कहने का हक मुझे है As General Secretary All India Congress Committee In Charge Communication और Chief Spokesperson के नाते तो मैंने बार-बार ये कहा है कि ये उनकी निजी राय है ये Congress Party की राय नहीं है जहां तक Congress Party की सोच है Congress Party की राय ये है इस निजी राय से नुकसान हुआ है देकिन एक confusion तो पैदा हुआ मैं इस बात से इंकार नहीं करता एक confusion ज़रूर पैदा हुआ है लेकिन वो उनकी निजी राय है Congress Party की राय ये है अगर मान लीजे हम लोगों को समर्थन देना होता या लेना होता तो हम चुनाव से पहले ही समर्थन दे देते तो चुनाव की जरूरत ही नहीं होती तो जब चुनाव नहीं हमको चुनाव में जाना पड़ा तो अब हम चुनाव के बाद में किस फूर से उनको समर्थन देंगे या लेंगे लोग कहेंगे सीधे के सीधे फिर आपने पहले क्यों नहीं किया तो मैं इस बात से बिलकुल मेरी अपनी निजी दाय भी और पार्टी की भी यही लाइन है कि हम लोगों को कॉंग्रेस पार्टी के इंट्रेस्ट में चुनाफ के बाद हम लोग अकेले रहेंगे और मुझे तो उमीद है कि जिस तरीके से महुल बदल रहा है नीचे से रिपोर आप उसमें आपने कुछ राहुल गांधी का जिकर नहीं करा राहुल गांधी की दिल्ली के चुनाव में कोई भूमिका नहीं है क्या वो आप उनको सामने नहीं लाना चाहते हैं क्यों क्यों हिच्च के चाहट है नहीं, ऐसा नहीं है, सोनिया जी और राहूल जी दोनों के दोनों हमारे नेता हैं, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष हैं, और वो दोनों दिली में हम लोगों के लिए कैमपेंड करेंगे, और दोनों के दोनों कैमपेंड करेंगे कॉंग्रेस के लिए, दिली के चुनाव में, अ लिए प्रचार भी करेंगे सोनिय भी प्रचार करेंगी हमारे हर और लाहुल जी और सुनिया जी है वैसा ही कुछ बयान चिदंबरम जी का भी आया था अब ऐसे जब बयान आते हैं भी शिला दिक्षित के बयान की आप बात कर रहे हो और फिर ख़बर ऐसे भी आती है कि यूपी में जो जिम्मेदारी देनी है उसमें रहुल गांदी के निर्णे को सूपर सिट कया किया गया तो आप ही कहते हैं के कन्फूजन पैदा होता है कॉंग्रेस पार्टी जनता को ऐसे बयानों के जरीए क्या मैसेद दे रही है आप बिल्कुल सही बात कह रहे हैं कि इस प्रकार के ब्यानों से कन्फूजन पैदा होता है इस प्रकार के ब्यानों से विरोद अलग-अलग लोगों के अलग-अलग बात होती है और जो हमारी सोच है जो हमारी समझ है क्या माकिन जी राहुल गांधी की सत्ता को कॉंग्रेस में अंदरूरूरी ही चैलेंज जिनको वो ओवरकम नहीं कर पा रहे हैं नहीं ऐसा नहीं है इसको इस तरीके से नहीं देखा जाना चाहिए हमारे बहुत सारे नेता समय उचित समय पर नहीं अपने ब्यान खुद देते हैं तो जो हमारा कम्मुनिकेशन डिपार्टमेंट है हमारा कम्मुनिकेशन डिपार्टमेंट का असल में काम communicate करना है party की ideology, party की सोच, party की line को लेकिन, कई बार हमारा communication department बन जाता है miss communication दूर करने के department तो ये बात हमने अपने नित्रित को भी कई बार बताया है और हम लोग की कोशिश भी है कि हम लोग इस बात को ठीक करें और आगे आने वाले समय में आपकी बात से मैं बिल्कुल सहमत हूँ कि इस प्रकार के विरोधी स्वरों से हमें बहुत नुकसान कई बार होता है हमारी जो असली में जो कॉंग्रेस की जो सोच है और जो कॉंग्रेस पार्टी की लाइन होती है बाद में वही फॉलो होती है तो मेरा आपके माध्यम से फिर जनता से और लोगों से कहना है कि कॉंग्रेस पार्टी की जो लाइन है उस चीज़ को वो लाइन ये है कि हम लोग किसी भी कीमत के उपर आम आदमी पार्टी को ना तो सपोर्ट करेंगे ना उनका सपोर्ट लेंगे ये सपोर्ट की आप बार बार बात करें तो ये सपोर्ट जब किया गया था तो उसका मकसद ये दिखा था कि आने दीजे इनको इन्होंने वादे की है जनता जान जायेगी ये कुछ नहीं आए उन्होंने कुछ ऐसा कर दिया है कि जनता आप मान रही है क्या कुछ नहीं नहीं ऐसा नहीं है अभी जो है दिल्ली केंटून्मेंट बोट के एलेक्षन सुए थे जहां साथ हजार के करीब हमारे वोटर्स हैं उसके अंदर आम आदमी पार्टी का वहाँ पे सिटिंग एमेले हैं वही पर उसी जगे के उपर आम आदमी पार्टी का जहां सिटिंग एमेले है पहले हमां कॉंग्रेस के मुकाबले आधी सीटे आम आदबी पार्टी को मिली उनीपोलिंग बूस के अंदर 15% फोर्ट आम आदबी पार्टी को कम मिला C copying सो ग्यारा परसेंट फॉलत फाल तू मिला बीजेपी के 3% वोट जो है डिली के बीजेपी के कम हुए और कॉंग्रेस और बीजेपी का नेक तू नेक वहां पे फाइट था तो ऐसा नहीं है कि आप जैसा कह रहे हैं लोग वो सोचते हैं पर उससे गल्ती हुई जो उनको सपोर्ट किया पिशली बार नहीं गल्ती नहीं हम लोगों ने तो उस वक्त उनको सप सारे क्या क्या तोड़के ला देंगे तो उन्चाथ दिन के अंदर वो केवल धरना करते हुए नजर आए अभी भी जो है जो बाकी सारी की सारी चीजें जो उनको डॉक्यूमेंट्स और जो आरोप अभी भी वो लगा रहे हैं वो उस वक्त उनके हाथ में नहीं आई तो इसका मेरा नाम संतोष भारती है इश्वर आपकी उन्हें चाओं को पूरा करे जो हम लोगों को पूरी होती निजर नहीं आ रही है पिछले चुनाव में जो इसके पहले का चुनाव था पंध्रे साल राज करने के बाद आपकी नाक के नीचे से मुसलमान सरकर के आम आदमी पार रहने वाली और कॉंग्रेस को कॉंग्रेस तो लगभग लडाई से बाहर चली गई है मेरा सवाल ये है कि पिछले आठ मेहने में या चार मेहने में इन वर्गों को वापस लाने की कोई कोशिश हमें कॉंग्रेस की तरफ से दिखाई नहीं थी पहला सवाल तो आप कैसे जीत कि हम् सर्वेक्षणों पर हम नहीं बोलतें लेकिन आपने सवाल पूछा है बहुत अच्छा एक तो यह सर्भे एक जनवरी से बारा egnaud ile तक के बीच आथा तो मेरी घोशना बाराज जनवरी को हुई तो मेरे घोशना से पहले का था एक दूसरा इसमें एक सर्वे इस वहले मे बहतर सिती होते हुए, क्यों मैं इस बात से सहमत हूँ, क्योंकि हम लोगों ने 24 कैंडिडेट्स अपने 12 तारीक से पहले अनौंस कर दिये थे, 70 में से, तो जो सर्वे हुआ, जो मैं पहले कहता था, आप कॉंग्रेस, बीजेपी, आम आदमी पार्टी पूछोगे, एक आपको दूसरा जवाब मिलेगा, तो जब हमारे कैंडिडेट्स डिकलेर हुए, तो वो संख्या 5 से बढ़कर के 8 होगी, अब 12 तरीक के बाद दो चीजें, तीन डेवलपमेंट्स और हुए है, और उन तीन डेवलपमेंट्स की वज़े से मुझे लगता है, कि अब स्तिती बहुत तीजी से पलटेगी, एक डेवलपमेंट सबसे बढ़ा ये हुआ, कि दिल्ली के अन्टोनमेंट बोट का रिजल्ट 12 तरीक को आया, और उससे कॉंग्रेस के जनों में उत्सा बढ़ा, और कॉंग्रेस ने उत्से उत्साहित हुआ, दूसरा 12 जनवरी को मेरी भी अनॉंसमें की भी जब लिस्ट आएगी, आप तीनों कैंडिडेट को जब आप सामने रखकर के लोगों के बीच में जाएंगे, तो ये आंक्रे 8 से कही ज्यादा आगे निकल जाएंगे, आप आगे आने वाले समय में ये भी बात को देखें, तो इसलिए जो सर्वेक्शन आपके पहले सर्वेक्शन थे, उसमें सबसे कम सीट थी, हमारे कोई कैंडिडेट डिकलेर नहीं थे, हमारे 24 डिकलेर हुए, आपके आपके जो है, तीन से पांच से आठ आपका बढ़ गया, हमारे 70 कैंडिडेट डिकलेर हुए, प्रचार समीती का अध्यक्ष में आया, मैं खुद चुन करता हूँ, All India Minority Education Trust के लिए कुछ काम करता हूँ, आप ये बताइए कि अब मुसल्मानों को अपने साथ लाने के लिए बीजे पीसे डराएंगे, कि मौलानाओं को साथ लेंगे या काम करेंगे, मैं उखला में रहता हूँ, आपने पानी की बात किया, हमें पानी पीने को मै सर नहीं है, हम लोग खरीब के पानी पीते हैं, उसके बाद आप पंदरा साल में हमें पानी नहीं दे सके, मुसल्मानों का Exploitation आप किस तरह करेंगे, अगर नहीं करेंगे तो आपके लिए उनकी लिए क्या नियाते हैं? देखें, हम लोग Exploitation में हम लोग विश्वास नहीं रखते हैं, मैंने जैसे सबसे पहले, मैंने कहा कि disparity के हम खिलाफ हैं, हम लोग की सोच हमेशा से, और मेरी व्यक्तिकत सोच और Congress Party की सोच लिए रही है, सर्धर्म सद्भाव की, और साथ साथ में पूरा equitable distribution of power, wealth होना चाहि ये, शेहरों के अंदर खास सोर पे, जहां पर हम खुद कह रहे हैं, कि गरीब और अमीर और अलग-अलग वर्गों के बीच में हम लोग की खाई बढ़ती जा रही हैं, मैं आपको केवल इतना यकीन दिला सकता हूं, कि Congress Party के शासन काल के दौरान, हम लोग सद्धाव का आप दे सकेंगे, और हमारी निष्ठा नियत पे बिल्कुल कतई भी शक ना करें, हमारे अंदर जो रग-रग, मेरे अंदर तो चार पीडी का Congress का खून है, सेकुलिरिजम से भरा हुआ ये खून है, ये कभी भी इसके लावा कुछ और नहीं कर सकता, मैं केवल इतना के लिए लोगसभा चुनाव में ऐसा क्यों हो आपके लिए? लोगसभा चुनाव में मुस्लिम समुदाए ने आम आदमी पार्टी को क्यों आपके उपर तरजी दी? लोगसभा चुनाव के अंदर बहुत सारे कारण थे हैं, एक कारण सबसे बड़ा नरिंदर मोदी जी के मुकाबले अर्विंद केजविवाल जी का वारा नसी जाकर के चुनाव लड़ना था, मैं बड़े खुल करके आपको बात करना हूँ, उन्होंने अपने आपको इस त क्यों नहीं किया, अगर आप समझ रहेते हैं, आपने पूछा सवाल, मैंने जवाब दे रहूं मेरी बात आप समझ रहें, उन्होंने खुल करके कभी भी यह नहीं का कुमार विश्वास के जो लगातार मोदी के समर्थन में जो उनके बात रही है, उसके बारे में उनका क्य विचार है उन्होंने कभी भी इस बात को नहीं का कि उन्होंने जिस वकत पहले अन्ना हजारे जी के साथ ते ये कहा कि मैं चुनाव में कभी भी नहीं आऊंगा मैं सरकार कभी भी नहीं बनाऊंगा राजनीती में कभी नहीं आऊंगा तो फिर क्यों राजनीती में बच्चों आद ही जूट और जूटों के पुलंदे के उपर है तो उसके उपर बनी हुई इमारत से कैसे वो भरस्टाचार के खिलाफ लड़ पाएंगे आज मैं उनसे ये सवाल पूछना चाहएंगा मागन साब मैं मौलाना अनसार रजा गरीवनवाद साउंडेशन से हूँ 65 साल से हिंदुस्तान के मुसल्मानों को आप लोगों ने बीजेपी से डरा के रखा हिंदुस्तान के वजीर आजम का एक बयान आया है अमरीका जाने से पहले कि हिंदुस्तान का मुसल्मान अपने मुलक का वफादार है यह अलग बात है कि हम उनसे साटिफेक्ट की जरुवत नहीं हैं वफादार है मुझफर नगर दंगे के बाद राहुल गांदी का बयान आता है कि मुझफर नगर के कुछ मुसल्मान बच्चे IAS IAS के संपर्क में हैं हम किसको अच्छा समझें राहुल गांदी के बयान को या मोदी के बयां देखे मैं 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 आपसे इतना कहना चाहूंगा कि राहुल गांदी जी के साथ मेरे को कुछ समय बिटाने का मौका मिला है आप लोगों को शायद आप लोगों में से किसी के भी मन में पुछ जरा सी भी शंका और संशे अगर है तो मैं उसको दूर करना चाहता हूँ कि अगर अकलियतों के बारे में पार्टी के अलग-अलग फोरम में और बाहर भी अगर कोई सबसे ज़्यादा उनके बहतरी के लिए उनके आगे बढ़ाने के लिए अगर सबसे ज़्यादा किसी की सोच और बात रहती है तो राहूल गांदी जी की रहती है मैं केवल इतना कह सकता हूँ बाकी एक बहुत बड़े ब्यान में से कोई एक शब्द या दो शब्द निकाल करके उससे उनकी पूरी की पूरी सोच को मैं आपसे अनुरोद करना चाहूँगा हाद जोन करके विंती करना चाहूँगा कि पूरे के पूरे उसके अंदर से एक सेंटेंस दो सेंटेंस निका जाती है क्या आप इन तीन बिंदूओं पर अपना पोजीशन जो है उसको स्पष्ट करें पानी और बिजली पर कॉंग्रेस कोई सबसीडी नहीं देगी दूसरी बात है एडुकेशन और मेरा मतलब है स्कूल एडुकेशन दिली की जो सबसे बड़ी एक क्राइसिस इन दे मेकिंग है कि यहां की डिमांड बढ़ रही है लेकिन क्वालिटी स्कूल एडुकेशन उस गती से नहीं बढ़ रही है इस विशे पर ना तो कॉंग्रेस ने ना बीजेपी ने ना आमादनी पार्टी ने अभी तक कुछ कहा है क्योंकि दिली की एक अजीब स्थिती है यहां पर स्कूल एडुकेशन इस ट्रैप्ट इन बिरॉक्रसी तो इस पर आप क्या कीजिएगा आपने बहुत अच्छे यह दोनों सवाल पूचे हैं और मैं अपना व्यक्तिकत एक्सपीरियंस पर एडुकेशन से कहना चाहूंगा कि हमारे बहुत सारे स्कूल जो गौर्वर्मेंट बिल्डिंग्स बनाती हैं और वहां पर बिल्डिंग्स जो बनाती हैं वहां पर अगर इंफ्रस्ट्रक्टर के हिसाब से देखें तो कई जगे के उपर बहुत अच्छे अच्छे ऐसे infrastructure हैं शायद आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे लेकिन जहां पर quality की जहां तक बात है वहां पर हम लोगों को इस बात की भी गहराई से सोचना चाहिए कि किस प्रकार से हम credible जो private institutions हैं उन लोगों को हम लोग उस infrastructure के साथ में जोड करके हम लोग उन infrastructure का बहतर इस्तमाल हम कर सके जब तक कि हम लोग इस दिशा के अंदर हम सोचना नहीं शुरू करेंगे हम government schools को government schools की तरह से ही उनका सर हम नीचे रखेंगे हमारे दिली के अंदर मेरा ये मानना है जैसे मैंने कहा कि इतने साल यूइस्टी से लेकर करके आप तक कि बहुत सारे ऐसे educationists होते हैं मिले हैं मुझे जिनके पास में जमीन नहीं है जिनके पास में resources नहीं है लेकिन उनके पास में जज़बा है उनके पास में experience है तो हमारे को इन दोनों का मिश्रण करना पड़ेगा और अगर हमें मौका मिलता है और मुझे मौका अगर मिलता है तो हमारा सबसे महतुपूर्ण और सबसे बड़ा कदम इस इस दिशा के अंदर होगा दूसरा जो बिजली और पानी का सबसेडी की जहां तक बात है मेरी राय यह है कि सबसेडी दे करके कुछ समय के लिए अपना फीट सब्तपाना एक सही सही तरीका नहीं हो सकता आपको सिस्टम के अंदर आपको अमूल चूल परिवत्तन करने पड़ेंगे जब ही जाकर के आप लोग एक ट्रांस्पेरिंट तरीके से आप बिजली और पानी दे सकते हैं हम लोगों के यहाँ पे बिजली पहले जब हम लोगों की बिजली चोरी होती थी तो जैसे मैंने का 54% ATNC aggregate of technical and commercial losses होते थे तो उस वकत हम लोगों ने जब privatize किया तो सबसे बड़ा हमारी सोच यह थी कि यह private companies आएंगी इनकी बिजली की चोरी रोकेंगी और उसकी वज़े से यहाँ पे बिजली के rates कम होगे तो एक चीज तो हो गई कि 54% से घट करके 13% होगे 10% technical losses होते हैं जो किसी भी कीमत पे मुंबई जैसी जगे पे भी 8-10% होते हैं तो जब एक चीज हो गई तो दूसरी चीज क्यों नहीं हो उसके साथ में कि बिजली के rate यानि end user consumer को फायदा क्यों नहीं पहुँचा उसको subsidy के माध्यम से जितने देर तक हम प्रोलॉंग करते जाएंगे एक तरीके से हम लोग private companies को और हम मजबूत कर रहे हैं और उनको हम ए समस्था कि subsidy कोई सही तरीका है कोई अच्छा तरीका है एक अच्छा transparent और अच्छा अच्छा कारे करने के लिए लोटें जहां से मने बात शुरू की थी वही हमारा अगला सवाल है और वो है ये आपकी लड़ाई किस्से है बीजेपी या आप से दिलनी मत कैसी सरकार चली क्या राज्य की हो या केंद्र की हो तो हजार दो से देर सारे मसले बिना निर्णे को फाईलों में बंद पड़े थे गरीबों की समस्याओं से सटे हुए थे लेकिन यहां पर सरकारों को समस्याओं का समाधान करने के लिए फुर्सत नहीं थी अब इस्वी कॉंग्रेस तो टककर में ही नहीं है तब लोग बता रहे हैं और कॉंग्रेस को एक तरह से वोट देने का मतलब अपना वोट खराब करना है कॉंग्रेस अब वोट कट हुआ पार्टी के तौर पे रह गई है तक कर सीदे आमादमी पार्टी और बीजेपी में है आप कहेंगे दोनों से लड़ाई है लेकिन ज़्याद लड़ाई किस से वोट तो आपका आमादमी पार्टी ले गई देखिए मैं सिर्फ यह देखकर के इश्वर और प्रभू और अल्ला से यही प्राथना दर्खास करता हूं कि इनको इसी गलत फहमी यह नहीं खुश फहमी के शिकार यह रहे दस तारीक को इनको पता चल जाएगा क्योंकि 2013 में हम लोग भी इसी खुश फहमी के शिकार थे और 2013 के नतीजों ने हमें बहुत बड़ा जटका हमारे को दिया जब हम खुश फहमी के इसी प्रकार से शिकार थे कोई आम आदमी पार्टी को दो तीन चार सीट देता था यह अपना सर्वे निकाल निकाल करके लोगों को कंविंस करने की इनको जरुबत पड़ती थी मैं सिरफ इतना कहना चाहता हूं कि कॉंग्रेश की लडाई किस्ते है हमारे जैसे मैंने कहा कि हमारी लडाई हमारे विधायक लड़णे हैं छो लगातार चुन-चुन कर जंता के बीच में कारिय और जंता की बीच में रह े के उपर हमारा संगर्ष हमारे पुराने विधायकों का उनन जगाओं के उपर here जिन जगाओं के उपर यहां पे बी जैपी या आम आद्मी पार्टी का विधायक रहा है तो मैं समझता हूं कि इस लडाई के अंदर हमारे पुराने पूर विधायक हमारे चुनाव जीतेंगे जहां तक के उपर के लेवल की बात है जहां तक के स्टेट को डारेक्शन देने की बात है वहां पर मैं भी बता रहा हूं कि हम क्या कर सकते हैं हमने क्या किया हमारी आगे क्या सोच है दूसरे और पार्टी भी बता रही है कि वो क्या कर सकत मत मांगेंगे लोगों से क्या ये माना जा कि कॉंग्रेस पार्टी का संगठन पूरी तरह से बिखर गया दिल्ली में और वो मौझूद नहीं है एक सवाल और दूसरा सवाल ये आपने कहा कि आपका कम्मिनिकेशन डिपार्टमेंट मिस कम्मिनिकेशन को सही करने में क्लारिफिकेशन करने में व्यस्त रहता है क्या आप मानते हैं कि बीजेपी और आम आदमी पार्टी ने सोशल मीडिया का उप्योग आपसे बहुत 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 किया बिल्कुल मैं मानता हूं कि सोश करके मैं यहां पर आया उस वकत ना हमारा Facebook Congress का अकॉंट था ना Twitter का अकॉंट था उसके बाद में आकर के हमने Facebook और Twitter का अकॉंट Congress का शुरू किया website डुबारा डिजाइन कराए और website design कराने में हमारे को चार महिने का समय हमारे को website site पूरे के पूरे बना करके अलग-अलग process procedure से हमारे को हम लोगों को लगा तो यह बात सही है Congress के अंदर हम लोग बहुत पुरानी Grand Old Party है लोगों की बहुत पुराने लोगों के जो लगाव है Congress से वरिश्ट नेता हैं तो इस नाते हम लोग अपने आपको latest changes के साथ अपने आपको adapt करने में हम लोग तेजी नहीं दिखाई हम पीछे रह गए इस कमी को मानने में कोई हर्ज नहीं है मैं इस बात को अच्छे तरीके से मैं मानता हूं लेकिन साथ साथ में यह हर पार्टी की election की एक strategy होती है पिछली आम आदमी पार्टी की strategy थी कि वो door-to-door उनके volunteers आते थे सब जगे डोर-to-door वो लोग जाते थे इस बार आम आदमी पार्टी के volunteers door-to-door election के अंदर सिरफ 20-25 दिन रहे हैं जाते हुए अब नजर नहीं आ रहे हैं आप लोगों से आप पूछिए कि कॉंग्रेस के जो हमारे कैंडिडेट्स हैं जिनके अनौंस हो गए हैं उन सब कॉंग्रेस के कैंडेट्स ने डोर टूर तेजी से काम शुरू कर दिया है। तो हर पाटी का हर जगे के उपर कारे करताओं का हर इलेक्शन के इंदर अपनी अपनी strategy होती है हमने अपने आपको उस strategy जो हम पहले करते थे किसी जमाने में Congress के पुराने जमाने में होता था उससे हम अपने आपको नज़ीक लेकर क्या है आम आदमी पार्टी ने जो पिछली बार किया शायद उतने वॉलॉंटियर नहीं है इसलिए अब वो उनको बड़ी मीटिंग्स करने पर मजबूर होना पड़ रहा है अजे माकन जी नमस्कार मिरा नाम अचल मलूत्रा है मेरे आपसे दो स्प्रेसिफिक इशू पर आपको विचार जानना चाहता हूं यह जो नैशनल कैपिटल टेरिटरी अफ डेली है इसका स्टेटस बड़ा आजीब सा है ना तो यह यूनियन टेरिटरी है ना फुल स्टेट है और अक्सर इस बात को प्रॉब्लम से बचने के लिए यह साइट भी किया जाता है कि यह हमारा हैडी कैप है तो मैं जानना चाह बाता हूं आपका इस बारे में क्या विचार रहा है आप 10 साल 15 साल तो आप इसमें रहें आप दिल्ली गामेट में उस पीच दस साल यूपेगे की भी गामेट थी बीजेपी ने भी फुल स्टेट हुट देने की बात करी अब लगता है सभी इस से भाग रहे हैं क्या आप इस नतीजे पर पहुंचके हैं कि स्टेट हुट देने का कोई फाइदा नहीं है अगर ऐसा है तो क्यों ना इसे यूनियन टेरिटरी बना दिया जाए करोड़ों रुपे का जो खर्चा हो रहा है एलेक्शन तो यहीं बच जाएगा जब पूर्ण राजनी मनाना तो हटाई क्यों पहले अन्या यहीं पूर्ण टेरिटरी तो यह अल्री है यूनियन टेरिटरी तो यह अल्रीड है कॉंस्टिूशन के आर्टिकल 239 ऐसे पूर्ण चीजें पुलिस लॉओ और पॉडिक और तीन जो है जो स्टेट सब्जेक्ट होते हैं उनको उनके अलावा बाकी सब क में किया गया दूसरा इसके अंदर एक जो बुन्यादी फरक है बाकियों में कि in case of any dispute between the state government and the lieutenant governor the matter would go to the president of India and till such time the matter is resolved the lieutenant governor's opinion shall prevail यानि lieutenant governor और all powerful हो गया और lieutenant governor जो है इसमें administrator की भूमिका में आ गया और राश्पती इसका final decision लेगा यानि कि अंदर सरकार इसके उपर क्यों भी dispute के उपर final decision लेगी यह बात आपने खुद इस बात को माना कि Congress की भी जब power में हम लोग रहे उससे पहले NDA की भी छे साल power में रहे वो लोग इसको नहीं कर पाएं cabinet के अंदर मेरा यह मानना है कि कभी भी जब भी फ्रैक्चर मैंडेट रहेगा दूसरी और political parties के उपर जिन political parties का दिल्ली में कोई से नहीं है दिल्ली के अंदर जिनका कोई stake नहीं है जब तक के ऐसी सिती रहेगी जब तक के union territory से state capital बनना यह मुश्किल है क्योंकि आप कैसे expect करेंगे कि अगर कोई party DMK के उपर निर्भर करती है तो DMK तमिल नाडू की यह अलाओ कर देगी कि दिल्ली के अंदर जो national capital है उसके अंदर तमिल नाडू का बिलकुल कोई स्टेक नहीं रहेगा दिल्ली national capital रहेगी लालू यादव नितीश कुमार या इवन चंदरबावु नाइडू या दूसरी और coalition partners या ममता बैनर जी जिन लोगों का दिल्ली में कोई स्टेक नहीं है वो लोग इस चीज़ को असानी से अलाओ नहीं करेंगे दूसरा दोनों त लिए क्या भारत की मिल्ट्री आएगी स्टेट की पुलिस अगर केजरिवाल जी ऐस चीपनिस्टर कहेंगे कि मैं यहां से नहीं उठना चाहता तो दिल्ली पुलिस का जगड़ा क्या मिल्ट्री के साथ में वहां पर होगा क्या हम हम ऐसा ऐसा चाहेंगे क्या अगर यहां प होगा तो क्या वो वीर भूमी से राजगाट पैदल आएंगे ये ये सब एक प्रैक्टिकल सल्यूशन प्रैक्टिकल एक एक चीजें हैं जिसकी वज़े से ये सोच समझ करके पुराने निर्णे लिए गए लेकिन फिर भी मेरा ये कहना है एक responsible लीडर होने के नाते मेरे कभी भी ये कोशिश नहीं रही है कि मैं एक सिर्फ चुनाव जीतने के लिए चान सितारे लाल किला कुतु मिनार सब प्रामिस कर दूँ हम लोगों को प्रैक्टिकल होना चाहिए हम लोगों को जनता को गुमरा करने की कोशिश नहीं करनी बलकि जो सही माइने में हम दे सकें डेलिवर कर सकें वही जनता को वाइदा करना चाहिए मांगर जी नमस्कार मेरा नाम दिबांग है मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि आपने सारी बाते कहीं पर मुझे लग रहा है कि दिल और दिमाग तो कॉंग्रेस का बड़ा रखना चाहिए मैं आपको ध्यान दिलाना चाहता हूँ आपने आजकल होर्डिंग लगाए हुए हैं कि विकास की डोर तूट गई है अब विकास भारत जैसे देश में वो भी डोर के सारे मेरे खाल से राजमार्क वगएरा कुछ करते तो जादा अच्छा रहता डोर डोर से तो बहुत कम काम होता है खेर मैं उसमें नहीं जाओंगा मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि सच्चाई है कि आपकी पार्टी के नित्वत की डोर तूट गई है उस नित्वत की डोर की तूटने की वज़े से पार्टी के विकास की डोर तूट गई है आपकी पार्टी की एक सचाई है कि पार्टी केवल शीर्ष नित्व से चलती है आपकी मिज़द करता हूँ पर आप जैसे इंडिविजुल तो एक तरीके से पार्टी में अकेले चने की तरह से है आपका शीषजन नितव्त पूरी तरीके से लगता है कि एकền कर लंबी चुट्टी पर चला गया है या कहूंँ तो लंबी चुपी पर चला गया है न दिखाई देता है न सुनाई देता है न उसको समझ में आता है कुछ न वो बोलता है कुछ ऐसा लगता है कभी कभी के लोकतंत्र में विश्वास ही नहीं करता, सिर्फ फर्मान जारी करेगा, क्योंकि आज हालत 1977 जैसी है और इंद्रा गांधी जैसी नेता आपके यहां दूर दूर तक नहीं है, क्यों है हालत ऐसी और क्यों आपका नेत्वित शीष नेत्वित गायव ह मैंने एक जगे काम किया मुझे आइडेंटिफाइ करके शीष नेत्वित में मुझे दूसरा मौका दिया, अच्छा काम किया, उनको लगा, मेरे को मौका मिला, अगर मैं कहीं शीष नेत्वित की मदद नहीं रहती, लोग कहते हैं कि आप आप तो चम्चागिरी करते हैं, आ बड़ा सपष्ट मैं आप लोगों को और आपके माध्यम से बूलना चाहता हूं, मैं क्यों ना उनका एहसान मानूं, अगर मैं अच्छा काम करता हूं, मुझे रिक नाइफ किया जाता है, एक मिन्ट, क्योंकि इसमें एहसान माननी की क्या जरूत है, अगर आप अच्छे का अगरों की बात करते हैं, गलत आंकडा कोट करते हैं, आप ABP News के 7-8 होएं पर 5-8 उसको बताते हैं, उसको छोड़ दिए, पर मैं एक दूसरी बात आपने कहीं, कि सोशल मीडिया ने बड़ा रोल किया, राहूल गांदी का सोशल मीडिया का एकाउंट क्यों नहीं है, क्यों इसलिए क्योंकि हर राजनेतिक पार्टी में एक प्रतिस परदा का महूल होता है, हर राजनेतिक पार्टी में लोगों के अपने अंबिशन्स होते हैं, लीडर्स के अंबिशन्स होते हैं, लगातार एक कंफ्रिक्ट का महूल होता है, कोई ऐसा असा तरीका नहीं होता, जिस नहीं इस बात को मैं मानूं। जहां तक के Twitter account की बात है। वो इसलिए राहुल जी का Twitter account नहीं है क्योंकि राहुल जी इस बात पर विश्वास नहीं करते कि उनका Twitter account Twitter handle रात को रहें हमारे बहुत सारे नेता यहां तक एकало अबश्किक को अपना Twitter account, including Narendra Modi दीजी उनका Twitter account को के बहुत सारे लोग हैं जो उनके बिहाब पर लिख करके वो करते हैं राहुल जी इस बात को विश्वास नहीं करते वो कहते हैं कि मेरा अगर account होगा तो मैं खुद जब चलाओंगा और जब मुझे लगेगा कि मैं खुद मेरे को account की जरूरत है मैं खुद उसके उपर इतना समय देके अपना mail लिख सकता हूं मैं Twitter और Facebook दोनों पर आऊंगा तो हम लोगों को इससे ज्यादा अब जब पार्टी का as spokesperson as communication department का head जब मैं अपनी बात और राहुल जी की बात करता हूं मेरे मेरी समझ से लोगों को इससे संतुष होना चाहें अजय जी मेर सबी राइतिक समीख्षक मुझे सहमत लगते हैं कि Congress चुनाव जीत तो नहीं सकती लेकिन भारती यंता पार्डी को जिता जरूर सकती है इसके बारे में कुछ कहिए बिल्कुल गल्त है बात उसकी वज़े यह है जैसे मैंने कहा कि दस विधायक तो हमारे अभी भी हैं और ब किये त्रिकोर्णिय मुकाबला है लेकिन मुख्य मुकाबला हमारा बीजेपी से है क्योंकि दिल्ली के अंदर ट्रेडिशनली Congress और बीजेपी पार्टी दोनों रही है दिल्ली कैंट का अगर चुनाव का नतीज़ा अगर कोई किसी मूट को रिफलेक्ट करता है जहां पर सा तरह साल Congress की सरकार कर नेतर तो शीला दिक्षी जी ने किया और आपने वी उनके नेतरतों में काम किया आपने कहा भी इस बात को इस चुनाव में उनकी तस्वीर ना तो किसी पोस्टर में है ना वह कहीं कंपेन में हैं क्या Congress Party ने अपने सेनापती को अपने पुराने सेनाप और दीगोजिस के नितर तुम्हें तीन बार जीत हासिल की उनको किनारे कर दिया है और शीला जी के सासा संदीर दिक्षित भी कहीं नहीं है तो शीला दिक्षित को पूरी दरसे आपने पढ़ने के पीशे कर दिया है और क्या उनकी वजए से ही उनको ही जिम्मेदार माना ग करेंगी और उन्होंने कहा भी है कि वह campaign करेंगी दिल्ली के अंदर तो campaign जब प्रचार हमारा शुरू होगा आप इंतजार करेंगी और शीला जी हमारे लिए campaign दिल्ली में Congress के लिए करेंगी अजे जी मैं आनिलानन मुझे ऐसा लगा कि corruption के issue पे आप बहुत जादा high moral ground ले रहे हैं उसका उसका मैं इसलिए यह कह रहा हूँ उसका परिपेख्श ही है कि आप लोकसभा का चुनाब बुरी तरह से हारे corruption के मुद्दे पे और आपने खुद आपने opening remarks में माना कि corruption बहुत ब एक राश्ट्रिय दैनिक में नैशनल डेली में टाइमस ऑफ इंडिया में interview किरन बेदी जी का पढ़ रहा था उसके अंदर उन्होंने corruption को सात्वे नंबर पे रखा सात्वी priority तो जिस corruption की movement अन्ना हजारे जी की movement corruption के नाम पे अन्ना हजारी जी के कंधे पे चड़ करके अपन हम corruption के खिलाफ लडेंगे तो मैं समझता हूं कि भारतिय जंता पार्टी को बहुत सारी बातों का आंसर देना पड़ेगा यह पहला ऐसा मौका है जब सेंटर इंफोर्मेशन कमिशनर चीफ इंफोर्मेशन कमिशनर नहीं है सेंटर विजिलेंस कमिशनर हिंदुस्तान में नह अभी तक के लोगपाल की appointment नहीं हुई जब तक टीनों constitutional authorities जो watchdog है corruption के लिए उनकी चेर्मेंश अभी तक क्या point नहीं हुए है इनके खुद की दिली की मुख्यमंत्री की face ये कहती है कि साथमी priority corruption की है तो इसका मतलब भारतिय जनता पार्टी जब opposition में थी जभी corruption की बात करती थी है वो सारी की सारी बाते भूल गए माकन जी मेरा नाम इसके शर्मा है और आप मेरे से बड़ी बाती परिचित हैं दिली विधान सबा के सबागार में मुझे आपके साथ बहुत लंबे अर्से तक बैठे सबागार में जब पहली बार चुनके आए से मुझे वो समय भी याद है आप जब विपक्ष के है में ल अब ऐसे लोग हमारे दर एक कहवत है सकल खुदाई एक तरफ जोरू का भाई एक तरफ ये तीनों आप एमले एक तरफ मिलाएं तो पूरी भी धानसवा एक तरफ बैठती है तो ये तीनों अपनी मेरिट पर जीत कर आ सके पार्टी लेबल जो भी हो उसके लिए आपके पा मुकेश शर्मा जीत सकते हैं या पवन शर्मा जीत सकते हैं उनके विधायक जो बीजेपी के हैं तो वहां पर आपको जैदा तर लोग मुकेश शर्मा की बात करेंगे इसलिए मैंने कहा कि पहले से फालतूर सीट बेशक दिबांग जी ने मुझे ठीक करा सही करा मैं अगर रखडे में गलत हुआ मैं वाफी चाहता हूं तो इंप्रोब्मेंट अगर हुई है तो वह हमारी टिकेट से बीचिए के बाद में हुई है और फरदर टिकेट सीबूचन के बाद और इंप्रोब्मेंट होगी अजय माकन जी आपने अभी तक ये नहीं बात की कि आपका जो आगे जाके प्लान है डिली के लिए उसमें आप डिली किस तरह का सिटी मानते हैं कि कैसा होगा और क्या उमीद है जो यंग्स्टर्स डिली में आते हैं उनके लिए आपका क्या प्लान है अपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है और इसका आंसर मेरे ख्याल से पूरा एक सेशन ले लेगा क्योंकि यह सबसे महतुपूर्ण आंसर डिली हमेशा से एक का एक सेंटर रहा है जहां पर इसे व्यापार आसपार का होता रहा है हमारा यह मानना है कि दिली हमेशा से करमचारी और व्यापारी का शहरा है यहां पर बड़ी इंडस्री और फार्मर्स एक्रिकल्चर दोनों नहीं है यहां पर करमचारी और व्यापारी दोनों के दोनों रहते हैं दिल्ली के अंदर पिछले दिनों में construction तेजी से development तेजी से होने की वज़े से एक बहुत बड़ा तपका migrant तपका दिल्ली में आकर के रहा है जो की अच्छे हालात में नहीं है अगर दिल्ली के अंदर हम दिल्ली को world class city बनाना चाहते हैं तो दिल्ली world class city सिर्फ बड़े बड़े flyovers और metro और बसे से नहीं बन सकती है हम लोगों को इसके पीछे जाना पड़ेगा unauthorized colonies क्यों बनी हमारे दिल्ली के अंदर आज भी 12% मकान खाली हैं सेंसर्स की figures के हिसाफ से और दिल्ली के अंदर 12% मकान खाली हैं और दिल्ली के अंदर अभी भी लाख लोगों को फाल्तू दिया गया 12% मकान सेंसर्स सर्वे के अंदर खाली पाय जाना लोगों ने इंवेस्मेंट के लिए रखा हुआ और उससे आधे लोग दिल्ली के अंदर जुगियों के अंदर और unauthorized अपना कोट कहने के colonies के अंदर रहना यह मेरे खाल से अपने आप में in equitable distribution है जब तक जहां पे slums हैं वहीं के वहीं in-situ उनको हमारे FAR का advantage दे करके in-situ high-rise हम लोग जब तक के नहीं बनाएंगे जब तक के हम लोग दिल्ली का development नहीं कर सकते बहुत लोग high-rise के खिलाफ हैं मेरा यह मानना है कि city compact हो high-rise हो तो energy efficient होती है लोगों को अपने घर के को हम लोग अगर एक जगे से दूर 50 km नरेला बवाना दिल्ली के fringes में छोड़ दें तो वो कोई जोगी जोपड़ी वालों का rehabilitation नहीं होता बलकि displacement होता है जिससे law and order problem जिससे आगे आने वाले समय के अंदर disparity लोगों की सोच में problem और employment की problem होती है तो अगर आपने slums को अगर rehabilitate करना है तो उसी जगे के उपर जब तक आप उनको वापस वही पर नहीं विसाएंगे उनको employment opportunities वही के वही जहां काम करने नहीं देंगे जब तक कि वो लोग resettle नहीं हो पाएंगे तो दिल्ली की equitable distribution के लिए दिल्ली में जो लोग आये हुए हैं गरीब लोग उनके लिए सारे काम करने की जरूरत है अजय जी मेरा नाम वर्तिका नंदा है आपने law and order की बात कई बार की 15 साल जब आपकी सरकार रही दिल में बार बार कसक से उठती रही कि काश दिल्ली पुलिस हमारे पास होती क्या वो कसक इस बार चुनाव के बार भी जारी रहेगी और उस कसक के किसी नतीजे तक पहुँचने की कोई बात हो सकती है और दूसरा सवाल इसी से जुड़ा हुआ दिल्ली पुलिस में इस समय जो करीब 90,000 की फौज है उसमें से करीब 45,000 की फौज वी आईपी सिक्यूरिटी में लगी रहती है अगर आपके पास अगर आती है दिल्ली पुल कि पुलिस जो है हमारे दिल्ली में पुलिस मुखेता तीन हिस्सों में है ट्राफिक पुलिस है लोकल जो है क्राइम की प्रॉबलम है और तीसरा हमारा सेक्यूरिटी का है इसमें मैं यह मानता हूँ मेरा यह मानना है कि लोकल लौ एन और प्रॉबलम का का काम हमारे दिल्ली पाद में ट्राफिक चलाता हुआ नजर आ जाएगा तीन साल के बाद में वो ठाने में टांसवर होगा तो रेडी पट्री वालों से पैसे उगराई करते हुए नजर आ जाएगा जबकि सेक्यूरिटी ट्राफिक और लॉइन ओर तीनों के तीनों लॉइन ओर तीनों के तीनों अपने आप में स्पेशलाइज सब्जेक्ट हैं और इसके अंदर जो है लॉइन ओर खास और पर और क्राइम खास और के उपर दिल्ली सरकार के अंदर होना चाहिए तो हमारे अगर लोग सिरफ यह मांग करते रहें पुलिस हमें दीजिए पुलि उनसे हम इंशोर कर सकें उनसे हम ले सकें यह मेरा सोच है अंत में मागन साहब यह सवाल आप ने खुलके सब चीज़ों के सब जवाब दिये तो सवाव डिये कि क्या अगर आप जीतते हैं आपके पार्टी जीतती है तो आप ही मुख्य मंत्री होंगे यह मत कहिएगा कि लि जाती है मैं उस पे चलता हूँ लाइन हमारी ऑफिशल लाइन गे रही है इस ऑफिशल लाइन का नुपसान नहीं होता देखिए दूसरी पार्टियां खुल के कहते हैं ये प्रधान मंत्री होंगे ये मुख्य मंत्री होंगे उनको जंता चुन लेती है आप एक लाइन करना चाहता कि जिसमें कम्मिनिकेशन डिपार्टमेंट का हेड कोई आरोप लगाए कि यही मिस कम्मिनिकेश कर रहे हैं तो इसलिए जो पार्टी की लाइन अभी तक है और आगे भी रहेगी और इस सुनाव में भी रहेगी उसका उसके उसके पॉजिटिव और अलग है हमारे पार्टी की परिपार्टी अलग है और सविधान की पॉजिशन अलग है मैं समझता हूं सविधान के अंदर जब लोगसभा के एंपी जान मंत्री और विधान सभा के विधायक मुख्य मंत्री अक्तमा चुनते हैं तो और कॉंग्रेस उसको फॉलो करती है और यही हमारी पार्टी की अधिक्रित लाइन है और मैं पार्टी का मुख्य प्रवक्ता होने के नाते पार्टी की लाइन मैं बोल सकता हूँ, मैं लाइन से इधर उधर नहीं जा सकता, तो मैं सिरफ यही अनुरोत करूँगा कि इस बास को पार्टी की लाइन है। सरकार चल रही थी हमारे सक्षम लोग विधायक अभी भी सब जगे के उपर हैं लोगों की सोचने से विधोधी पार्टियों के सोचने से कॉंग्रेस खतम नहीं होती कॉंग्रेस के लोग कॉंग्रेस का नाम लेना चुप हो जाए हमारे विरूधी पार्टी अगर नाम लेना बिल्कुल नहीं देखेंगे, कहीं नहीं देखेंगे, record कर लिजेगा, हम BJP की तरह नहीं है कि किसी को हफ़ता वसूली पार्टी कहे, उससे इसका समर्थन उससे ले ले, किसी को naturally אות पार्टी कहे और उससे समर्तन ले ले, हम BJP की तरह नहीं है. बहुत बहुत शुक्रिया बाकन साब हमाई साथ गोशना पत्र में जुड़ने के लिए तो ये था आज का गोशना पत्र अगले गोशना पत्र में दिल्ली की जनता के सामने एक और बड़ा मेहमान देखते रहे हैं आप